Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. बेटा आज हम लोग बेसिकली एक्सरसाइज 3.2 को सॉल्व करने वाले हैं और इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, कुछ क्वेश्चंस है बट आसान आसान क्वेश्चन है। अगर आपने हमारे थ्योरीज को पढ़ा होगा, जो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, अगर नहीं पढ़ा है तो पहले जाकर करके पढ़ लो, अगर पढ़ा होगा देन ये आपके लिए बहुत आसान होगा, ठीक है। चलो हम लोग यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे बेसिकली एक्सटीरियर एंगल्स दिए हुए हैं। पहले कह रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में कि find x in the following. यहाँ जो x है ना वो एक्सटीरियर एंगल है, ये बात तुम्हें पहले से पता चल रहा है कि इसको हम लोग एक्सटीरियर एंगल बोलेंगे। अच्छा, ये 125 भी एक्सटीरियर है और 125 भी एक्सटीरियर है, यानी इस ट्रायंगल के तीनों के तीनों एक्सटीरियर एंगल्स गिवन है और हमें पता है कि एक्सटीरियर एंगल का सम कितना होता है, 360 होता है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल, ठीक है, sum of exterior angle of polygon, कोई भी पॉलीगन आप उठा लो और उसके एक्सटीरियर एंगल का सम निकालोगे देन कितना आएगा, वो 360 डिग्री आएगा, ठीक है। इसका मतलब कि 125 125 x को ऐड करने पर एग्जैक्टली कितना आएगा, 360 डिग्री आएगा। तो हम यहाँ पे कर लेते हैं 125 डिग्री प्लस 125 डिग्री, ठीक है, और प्लस में एक और क्या है, x डिग्री। तो यहाँ पे लिखेंगे x degree is equals to कितना आने को बेटा, तो यहाँ 360 डिग्री आने को है। तो अब यहाँ पे क्या करो, दोनों को ऐड करो, तो यहाँ पे हो जाएगा 250 डिग्री और प्लस में x is equals to 360 degree. अब यहाँ पे आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे तो x का वैल्यू बड़े आराम से निकल जाएगा। 360 में से क्या करोगे बेटा, 250 को इधर ला करके सब्ट्रैक्ट कर दोगे, क्योंकि उधर एडिशन में है। तो फाइनली तुम्हें x की वैल्यू कितनी निकल करके आ जाएगी, 110 डिग्री। तो यहाँ पे x का वैल्यू क्या निकल करके आ गया बेटा, 110 डिग्री। ये रहा इसका सॉल्यूशन। देखो इसका जो बी नंबर पार्ट है ना, बी में भी आपको सब एक्सटीरियर एंगल ही है, जैसे कि ये 60 डिग्री है और एग्जैक्टली ये इसका मतलब होता है बेटा 90 डिग्री, कुछ नहीं लिखा हो बट ऐसा कॉर्नर बनाओ ना, स्क्वायर के जैसा बनाओ, देन वो 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। ये तो 70 डिग्री है, पता ही है, ये x मुझे निकालना ही है। और यहाँ पे देखो ये अंदर वाला 90 है, तो हमें पता है कि बाहर वाला भी बेटा 90 डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन पे जो एंगल दोनों मिलके बनेंगे वो 180 डिग्री बनेंगे। तो फाइनली हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, लिखने वाले हैं कि sum of exterior angle, sum of exterior angle of polygon, कोई भी पॉलीगन है उसके एक्सटीरियर एंगल का सम कितना होगा बेटा, तो यहाँ पे 180 होगा। तो फाइनली यहाँ पे सॉरी 180 नहीं 360, तो एग्जैक्टली क्या लिखोगे, 360 डिग्री। इसका मतलब ये हो गया कि x प्लस 90 डिग्री, बेटा सीक्वेंस में लिखते हुए चलो, 90 के बाद ये कितना है 60 डिग्री, 60 के बाद ये कितना है बेटा फिर से 90 डिग्री, सबको ऐड करते हुए चलो, ये बाहर वाला एंगल है और सबको ऐड करते हुए चलोगे देन फाइनली यहाँ कितना मिलने को है 360 डिग्री मिलने को। सबको जल्दी से फटाफट से ऐड कर लो, x प्लस यहाँ पे 9 9 180, 180 डिग्री, 180 डिग्री में यहाँ पे सेवेंटी ऐड करोगे टू फिफ्टी हो जाएगा, टू फिफ्टी में सिक्सटी ऐड करोगे थ्री हंड्रेड टेन हो जाएगा। तो एग्जैक्टली यहाँ पे three hundred ten is equals to three sixty degree होगा। अब आपको क्या करना है कि x का वैल्यू 360 डिग्री में से 310 डिग्री को सब्ट्रैक्ट कर लेना, तो देन कितना बचेगा, फाइनली 50 डिग्री बचेगा। और यही आपके x का सॉल्यूशन हो गया। X का वैल्यू निकल करके आ गया, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के बी का सॉल्यूशन हो गया। ठीक है, अब चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड में कह रहे हैं कि find the measure of each exterior angle of a regular polygon. और तुम्हें पता है कि चलो हम पहला नंबर कर लेते हैं कि यहाँ n is equals to बेटा नाइन है, और हमें पता है कि each exterior each exterior angle of और रेगुलर पॉलीगन, अगर कोई भी रेगुलर पॉलीगन है और उस रेगुलर पॉलीगन का मुझे साइड पता है, देन हम उसका ईच एक्सटीरियर एंगल निकाल सकते हैं। उसके लिए फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मूला होता है कि टोटल एक्सटीरियर एंगल को सम करेंगे बेटा 360 डिग्री होगा, और उसमें जितने सारे एंगल्स होंगे उससे हम डिवाइड देंगे तो पता चल जाएगा कि कितना कितना एक एंगल को पड़ रहा है। अब यहाँ पे जितने एंगल्स होते हैं उतने ही साइड्स तो होते हैं, तो यहाँ पे नंबर ऑफ साइड्स कर लेंगे। इसका मतलब कि 360 डिग्री में हम यहाँ पे n is equals to nine है, इसका मतलब 9 से डिवाइड देंगे तो फाइनली हमें यहाँ पे क्या पता चला कि 4 आ गया बेटा। ठीक है, तो यहाँ पे फोर साइड्स, सॉरी फोर यहाँ पे क्या हो जाएंगे, फोर नहीं फोर्टी डिग्री होगा एग्जैक्टली। यहाँ पे नाइन फोर जा और यहाँ पे जीरो बैठाना पड़ेगा, यानी कि 40 डिग्री एंगल आपका आ जाएगा। तो ईच एक्सटीरियर एंगल अगर कोई पॉलीगन नाइन साइड वाला है देन बाहर वाले सभी एंगल्स कितने कितने हो जाएंगे, 40 40 डिग्री हो जाएंगे। ठीक है, उसी तरीके से हम यहाँ पे सेकंड नंबर भी निकाल सकते हैं। सेकंड नंबर में 15 साइड्स है, इसका मतलब कि n is equals to 15 हो गया, तो यहाँ पे ईच एक्सटीरियर एंगल निकालना है तो लिख लेंगे each exterior angle of a regular polygon, of a regular polygon, regular polygon का ईच एक्सटीरियर एंगल का फॉर्मूला हो जाता है 360 डिग्री डिवाइडेड बाई n। और यहाँ पे देखो 360 तो हो गया, n की वैल्यू कितनी है बेटा 15 है, यहाँ पे 15 से हम डिवाइड देंगे, 15 से डिवाइड दो, 15 टू ज़ा थर्टी, सिक्स बचा। ठीक है, तो यहाँ पे 15 फोर ज़ा सिक्सटी, एग्जैक्टली 24 डिग्री आ जाएगा। 15 से 360 में डिवाइड देते हैं देन कितना डिग्री आता है बेटा, 24 डिग्री आता है। तो इस, इसका सॉल्यूशन निकल करके ये आपके सामने था। ठीक है, अब हम चलते हैं आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कह रहे हैं कि how many sides does a regular polygon have. कोई एक रेगुलर पॉलीगन है उसके पास कितने सारे साइड्स होंगे। ठीक है, तो जितने एंगल्स होंगे उतने ही साइड्स होंगे। अच्छा, if the measure of exterior angle 24 degree, यहाँ पे बेटा तुमको एक्सटीरियर एंगल का वैल्यू दिया हुआ है और वो कितना दिया हुआ है बेटा 24 डिग्री।
और उसने कह रखा है कि कितने सारे साइड्स होंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कितने सारे एक्सटीरियर एंगल्स होंगे। जितने एक्सटीरियर एंगल्स होंगे उतनी ही हमारे साइड्स होंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे पता है कि नंबर ऑफ साइड्स अगर निकालना होगा ना कि कितने, सबसे पहले हम निकाल लेते हैं number of exterior angle. Exterior angle बेटा कितने सारे होंगे, तो टोटल सभी एक्सटीरियर एंगल को ऐड करने पे 360 आता है। एक एक्सटीरियर एंगल 24 डिग्री है और वो भी रेगुलर पॉलीगन है, तो हमें यहाँ 24 से डिवाइड देने से पता चल जाएगा कि कितने सारे साइड्स हैं जो 24 24 लेकर के रखा हुआ है और 360 कंप्लीट कर रहा है। इसका मतलब कि आप यहाँ पे डिवाइड दोगे तो बेटा फाइनली तुम्हें 15 आ जाएगा, यानी 15 एक्सटीरियर एंगल्स होंगे, सबके पास 24 24 डिग्री एंगल होगा, देन सब मिलकर के 360 कंप्लीट कर लेगा। तो एक्सटीरियर एंगल्स का संख्या कितना निकल के आया, 15 आया। इसका मतलब तुम ये कह सकते हो कि नंबर ऑफ साइड्स, साइड्स भी तो उतने ही होंगे, तो नंबर ऑफ साइड्स कितने हो जाएंगे बेटा, 15 हो जाएंगे, क्योंकि जितने सारे एक्सटीरियर एंगल्स उतने ही सारे हमारे नंबर ऑफ साइड्स होंगे, ठीक है। एग्जैक्टली ये क्वेश्चन नंबर 3 का सॉल्यूशन रहा। अब 4 नंबर पे चलते हैं। यहाँ पे कह रहे हैं how many sides does a regular polygon have. देखो रेगुलर पॉलीगन यूज किया है, रेगुलर पॉलीगन के कितने सारे साइड्स होंगे। इफ ईच इंटीरियर एंगल 165, अगर हर एक अंदर वाला 165 है। अच्छा, तुमको पता होना चाहिए कि जितने इंटीरियर एंगल्स होंगे उतने ही हमारे एक्सटीरियर एंगल्स होंगे, उतने ही हमारे नंबर ऑफ साइड्स होंगे। तो हम फटाफट यहाँ पे पहले दिया हुआ जो इन्फॉर्मेशन है उसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे ईच इंटीरियर एंगल दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ईच इंटीरियर एंगल। बेटा ये एंगल का नोटेशन है, इसी तरीके से एंगल को हम लोग डिनोट करते हैं। तो ईच इंटीरियर एंगल यहाँ पे 165 डिग्री दिया हुआ है, तो बेटा एक्सटीरियर एंगल निकल के आ जाएगा। ईच एक्सटीरियर एंगल, हर एक एक्सटीरियर एंगल कितना होगा, तो तुम्हें पता है एक्सटीरियर एंगल निकालने के लिए 180 में से अंदर वाले को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो हमें एक्सटीरियर निकल करके आ जाता है। यानी हमें पता चल गया कि हर एक बाहर वाला जो एंगल होगा वो 15 डिग्री होगा, और हर एक बाहर वाले एंगल का सम कितना होता है, 360 होता है। इसका मतलब कि हम यहाँ पे ये निकाल सकते हैं कि कितने सारे एक्सटीरियर एंगल हैं। तो नंबर ऑफ एक्सटीरियर एंगल्स, ठीक है, एक्सटीरियर एंगल्स का नंबर निकालने के लिए टोटल 360 डिग्री है और उसमें हम क्या करेंगे, 15 डिग्री से डिवाइड दे देंगे, देन हमें यहाँ पे 24 आ जाएगा। इसका मतलब कि 24 एक्सटीरियर एंगल्स हैं। तो भाई 24 एक्सटीरियर एंगल्स हैं तो 24 साइड्स भी होंगे। तो यहाँ पे हम देयरफॉर लिख देंगे कि नंबर ऑफ साइड्स, जो साइड्स हो जाएंगे बेटा वो कितने हो जाएंगे, 24 होंगे। बेटा ये वाला स्टेप तुम कर भी सकते थे, नहीं भी कर सकते थे। अगर तुम्हें समझ में आता है कि नंबर ऑफ एक्सटीरियर ही नंबर ऑफ साइड्स होता है, देन यहीं पे आप लिख लेते number of sides is equals to 360 by 15, ठीक है। लेकिन कोई नहीं, आपको यहाँ से मैंने बहुत डिटेल में समझा दिया है, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, five number question. Five number question पे यहाँ पे ध्यान देना, दो क्वेश्चन है, यहाँ पे एक ए नंबर है और एक बी नंबर है, और ए और बी में दोनों को ध्यान से पढ़ने से पता ये चलता है कि अगर क्या ये पॉसिबल है कि रेगुलर पॉलीगन भी हो और उसका एक्सटीरियर एंगल 22 डिग्री भी हो, क्या ऐसा पॉसिबल है? तो हम देख लेते हैं ये पॉसिबिलिटी है कि नहीं है। अच्छा, एक बात तुम्हें पता होना चाहिए कि कभी भी हम साइड्स निकालते हैं तो वो साइड्स आपका ऑलवेज इंटीजर में आता है, वो भी पॉजिटिव इंटीजर। पॉलीगन या तो थ्री साइड्स वाला होगा, फोर साइड्स वाला होगा, फाइव साइड्स वाला होगा। कभी ऐसा सुना है कि टू बाई सेवन साइड्स वाला पॉलीगन मैंने बना दिया? कभी ऐसा सुना है कि थ्री पॉइंट टू जीरो वाला पॉलीगन मैंने बनाया है इतना साइड्स वाला? तो बेटा साइड्स ऑलवेज इंटीजर में ही होगा, वो भी पॉजिटिव इंटीजर होगा एग्जैक्टली। तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं ना, जो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ उस इन्फॉर्मेशन का यूज कर करके नंबर ऑफ साइड्स निकालते हैं। अगर वो इंटीजर में नहीं आया, यानी पॉजिटिव इंटीजर नहीं आया, देन हम कह डालेंगे कि नहीं, ऐसा तो एक्सटीरियर एंगल हो ही नहीं सकता। तो चलो पहले हम यहाँ पे ए नंबर का सॉल्यूशन कर रहे हैं। ए नंबर में यहाँ पे ईच एक्सटीरियर एंगल दिया हुआ है, तो हम लिख लेते हैं ईच एक्सटीरियर एंगल, और वो हर एक एक्सटीरियर एंगल बेटा कितना है, 22 डिग्री है, तो यहाँ पे 22 डिग्री मैंने लिख लिया। अच्छा, तो जब आपको एक्सटीरियर एंगल पता है तो नंबर ऑफ साइड्स आप निकाल लोगे। नंबर ऑफ साइड्स कैसे निकालोगे? तो एग्जैक्टली ऐसे कर करके निकाल लोगे नंबर ऑफ साइड्स कि आखिर उसमें कितने सारे साइड्स होंगे। तो टोटल 360 डिग्री है एक्सटीरियर को ऐड करने पे, और ईच एक्सटीरियर 22 डिग्री है, तो बेटा हम डिवाइड दे देंगे तो इतने सारे एक्सटीरियर एंगल निकलेंगे, जितने एक्सटीरियर एंगल उतने ही साइड्स निकलेंगे। अब देखो इसको जब तुम सॉल्व करोगे ना, तो सॉल्व करोगे तो 2 से 11 टाइम्स में और 2 से 180 टाइम्स में ये हो जाएगा, यानी कि 180 बाई 11 आएगा। अच्छा, ये तो फ्रैक्शन है, अब तो ये कटने वाला ही नहीं, एग्जैक्ट डिवाइजर है ही नहीं यहाँ पे, ये एग्जैक्ट डिविजिबल नहीं है। तो जब एग्जैक्ट डिविजिबल नहीं है तो इसका वैल्यू जो है वो डेसिमल में आएगा, समथिंग समथिंग 16.36 कर कर करके आ जाएगा आपको बेटा। तो देखो हमने नंबर ऑफ साइड्स निकाला और ऐसा पॉलीगन जिसमें 16.36 साइड्स वाला कोई पॉलीगन हो, ऐसा कभी सुना है? ऐसा नहीं पॉसिबल है। तो हम बोलेंगे कि 22 जो है वो पॉसिबल नहीं है, 22 is not, this is not be possible, ठीक है। 22 को आपको एक्सटीरियर एंगल होना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो आपने ए का सॉल्यूशन देख लिया कि it is not possible, it is not possible, ये पॉसिबल वाली बात नहीं है। अच्छा, can it be an interior angle of a regular polygon? अगर क्या ये इंटीरियर एंगल हो सकता है? तो देखो यहाँ पे ईच इंटीरियर माने थे ना, यहाँ पे हम एक्सटीरियर माने थे पहले, अब यहाँ पे इंटीरियर एंगल इसको मान लेंगे कि हर एक इंटीरियर एंगल 22 डिग्री है। तो बेटा जब 22 डिग्री इंटीरियर है तो यहाँ से हमें एक्सटीरियर एंगल निकल के आ जाएगा। क्या करेंगे, 180 डिग्री में से 22 डिग्री को घटा देंगे यानी कितना आ जाएगा, तो एग्जैक्टली 158 डिग्री आएगा। तो ये 158 डिग्री हमारा एक्सटीरियर एंगल हो गया। तो यहाँ से हम नंबर ऑफ साइड्स निकाल सकते हैं, और अगर ये साइड का वैल्यू एग्जैक्ट इंटीजर नहीं आया देन हम बोलेंगे कि नहीं, इंटीरियर भी पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं कि 360 डिग्री को 158 से डिवाइड देने वाले हैं। तो देखो बेटा जब आप डिवाइड दोगे ना तो ये भी 0.18 समथिंग समथिंग आएगा। तो यहाँ से भी इंटीरियर एंगल भी पॉसिबल नहीं है, तो it is not possible, it is not possible. Interior angle भी पॉसिबल नहीं है, किसी भी पॉलीगन का इंटीरियर एंगल 22 नहीं हो सकता, किसी भी पॉलीगन का एक्सटीरियर एंगल 22 डिग्री नहीं हो सकता। इसलिए क्योंकि जब हम उसका यूज करके नंबर ऑफ साइड निकाल रहे हैं तो वो फ्रैक्शनल वैल्यू आ रहा है या डेसिमल वैल्यू आ रहा है, और ऐसा कभी होता नहीं है कि साइड डेसिमल वैल्यू हो या फिर फ्रैक्शनल वैल्यू हो। चलो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सिक्स नंबर क्वेश्चन पे, और यहाँ पे कह रहे हैं what is the minimum interior angle possible for a regular polygon. ठीक है, कोई एक रेगुलर पॉलीगन बनाओ। अच्छा, मिनिमम साइड वाला तुम रेगुलर पॉलीगन कौन सा बना सकते हो बेटा? तो तुम कह, कहोगे कि रेगुलर पॉलीगन मिनिमम साइड वाला सर ट्रायंगल ही बना सकते, तीन साइड से छोटा वाला तो कोई पॉलीगन होगा नहीं। अब वो भी ये रेगुलर पॉलीगन है तो एग्जैक्टली ये इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल। और ये जो इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया ना, तुम्हें पता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल के सभी ईच इंटीरियर एंगल बेटा कितना होता है, 60 डिग्री होता है। ये बात तुम्हें पता है ना। जब अंदर वाला हर एक एंगल 60 डिग्री होगा तो आपको इससे छोटा तो कोई पॉलीगन बना नहीं सकते रेगुलर पॉलीगन। तो जब इससे छोटी साइड वाली बन नहीं सकते तो इससे कम साइड वाली कोई रेगुलर पॉलीगन नहीं बन सकती, देन इससे छोटा एंगल भी नहीं बन सकता। तो एग्जैक्टली तुम बोल दो सकते हो कि minimum interior, minimum possible interior angle, यहाँ पे ए नंबर में तुम कहोगे कि minimum, minimum possible, minimum possible interior angle, ठीक है, इंटीरियर एंगल जो सबसे कम पॉसिबल है इंटीरियर एंगल वो एग्जैक्टली बेटा 60 डिग्री पॉसिबल है। ठीक है, अच्छा सुनो, क्वेश्चन नंबर बी में कह रहा है कि what is maximum exterior angle possible for a regular polygon, सबसे ज्यादा एक्सटीरियर एंगल क्या पॉसिबल हो सकता है? तो एग्जैक्टली ट्रायंगल में ही होगा, अंदर जितना कम होगा बाहर उतना ही ज्यादा होगा बेटा। एक्सटीरियर एंगल बनाओ, एक्सटीरियर एंगल बनाओगे 180 में से 60 को सब्ट्रैक्ट करोगे देन कितना आ जाएगा, 120 डिग्री आ जाएगा। तो सबसे छोटा अंदर बना देन उसी टाइम सबसे बड़ा बाहर बन जाएगा। तो एग्जैक्टली यहाँ पे हम यहाँ क्या लिख सकते हैं कि maximum possible, maximum, maximum possible exterior angle, ठीक है, यहाँ पे एक्सटीरियर लिखना पड़ेगा, exterior angle, exterior एक्सटीरियर एंगल एग्जैक्टली लिखा जाए मेरे भाई, एक्सटीरियर एंगल जो आपका मैक्सिमम पॉसिबल होगा बेटा वो कितना हो जाएगा, 120 डिग्री होगा। इसका मतलब कि ट्रायंगल ही, वो भी इक्विलेटरल ट्रायंगल ही एक ऐसा पॉलीगन है जिसमें सबसे ज्यादा एक्सटीरियर एंगल होगा और सबसे कम इंटीरियर एंगल होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख लिए, सभी चीजें आपको यहाँ पे क्लियर हो चुका है। तो ये वाला जो पूरा का पूरा एक्सरसाइज था बेटा उसको मैंने बहुत अच्छे से सॉल्यूशन कराया। सॉल्यूशन कराने के बाद आप क्या करोगे, फटाफट से जो नोट्स बनाए हैं उसको रिवीजन करते रहो, फिर हम Next lecture में आगे की बातों को पढ़ाएंगे। आपने अगर मेरे चैनल को बेटा सब्सक्राइब नहीं किया है देन सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। सब्सक्राइब कर दोगे तो सब्सक्राइब करने से बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, ठीक है। सब्सक्राइब कर करके बेल नोटिफिकेशन तुम प्रेस कर लोगे, देन क्या है ना कि कोई भी वीडियोस हमारी आएगी देन सबसे पहले तुम तक पहुंचा करेगा। और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दो, क्योंकि ये जो फैमिली है तुम्हारी ये बड़ी फैमिली हो जाएगी और तुम्हारे फ्रेंड्स भी इसके फायदा उठा लेंगे। और इस वीडियो को तो लाइक जरूर करना और कमेंट भी कर देना अगर कोई प्रॉब्लम्स हो देन, ठीक है। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं हम किसी Next lecture में। Okay bye, good night.